हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज हम आपको thalposh design बनाना बताएंगे। और इस थालपोश को हमने परात के साइज का बनाया है और डिज़ाइन तो बहुत ही खूबसूरत है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और इस डिज़ाइन का आप tablecover बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत लगेगा डिज़ाइन, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा है। इस thalposh को बनाना चाहते हैं तो इसमें ऊन कितना लगा है, इसकी लंबाई कितनी है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बनाने से पहले एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और डिज़ाइन पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको हमेशा हमारे चैनल पे अच्छी अच्छी डिज़ाइन सीखने को मिलता रहेगा। और वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको बनाने में आसानी हो। और अपने फ्रेंड्स को गिफ्ट करना चाहते हैं फ्रेंड्स तो आप ऐसे डिज़ाइन गिफ्ट कर सकते हैं जो बहुत ही खूबसूरत है। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा thalposh है, आप उनके लिए बना के गिफ्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस thalposh को। सबसे पहले तो मैजिक रिंग बनाएंगे और ऊन जो हमने लिया है 2 Ply का है, क्रोशिया हमारा 3 mm का है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैजिक रिंग हमने बना लिया है। अब इसके आगे हम बनाएंगे 3 चैन। 3 चैन बनाने के बाद मैजिक रिंग के अंदर हम बनाएंगे डबल क्रोशिया इस तरह से। ये देखिए एक डबल क्रोशिया और यहाँ पे देखिए 2 डबल क्रोशिया और ये 3 डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से काउंट करते हुए यहाँ पे हमें 17 डबल क्रोशिया तैयार करना है और एक चैन है उसको लेके 18 हो जाएगा। तो आगे हम इसको बना ले रहे हैं। तो यहाँ पे हमने डबल क्रोशिया बना लिया है। अब मैजिक रिंग है, इसको हम बंद करेंगे इस तरह से, धागे को खींच देंगे तो मैजिक रिंग बंद हो जाएगा। ये देखिए बन गया। और इसके आगे अब हम इसको लॉक करेंगे। और यहाँ पे जहाँ पे हमने चैन स्टार्टिंग किया था तो चैन के फंदे में लाके इसको लॉक करना है इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, तो गोला तैयार हो गया है। अब इसके आगे देखिए यहाँ पे बनाएंगे एक चैन, थोड़ा सा हम धागा खींचेंगे और यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट वाला फंदा है इसके अंदर से हम 3 राउंड धागा निकालेंगे और क्रोशिया में लेंगे इस तरह से। ये देखिए अब इसको हमें बंद कर देना है। एक पफ बन गया। फिर यहाँ पे नेक्स्ट वाले फंदे में यहाँ पर भी हमें 3 राउंड धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है और इन सभी फंदों को साथ में बंद कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, 2 पफ बन गया एक एक फंदे में। और इसके आगे हमें 3 चैन तैयार करना है। ये देखिए अब यहाँ पे देखिए जो नेक्स्ट वाला फंदा है इसी के फंदे में लाके हम सिंगल क्रोशिया से बंद करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसके आगे बनाएंगे 3 चैन।
तीन चेन बनाने के बाद देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में बनाएंगे पफ। तो तीन राउंड धागा यहाँ से निकालेंगे और क्रोशिया में लेंगे और साथ में इनको बंद कर देंगे इस तरह से। एक पफ तैयार हो गया। फिर नेक्स्ट वाले फंदे में दूसरा पफ बना लेंगे। डिज़ाइन बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, अगर आप थोड़ा बहुत चलाना जानते हैं क्रोशिया तो आप भी बना सकते हैं इसको। बस आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। अब यहाँ पे मैंने तीन चेन बना के देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में सिंगल क्रोशिया से बंद कर दिया है। फिर इसके आगे हम तीन चेन बनाएंगे और फिर दो पफ बनाएंगे इस तरह से। देखिए यहाँ पे धागा हमने निकाल लिया है तीन राउंड, इसको बंद कर देंगे। फिर नेक्स्ट वाले फंदे में दूसरा पफ तैयार करेंगे। तो इसी तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे हमें दो दो पफ और तीन तीन चैन बनाते हुए इसे तैयार कर लेना। इस डिजाइन को हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए फ्रेंड्स एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसमें छः डिजाइन बन गया है। और यहाँ पे मैंने देखिए ऊपर की तरफ तीन चैन बना लिया है। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में यहाँ पे ला के हम इसको सिंगल क्रोशिया से बंद कर देंगे और इसके आगे फिर हम बनाएंगे तीन चैन। अब यहाँ पे देखिए जो यहाँ से हमने स्टार्टिंग किया था पफ बनाना, उसके ऊपर वाले फंदे में यहाँ पे लाके इसको लॉक करना है इस तरह से। लॉक करने के बाद धागे को हम बीच में करेंगे। ये देखिए इस तरह से हम बीच में कर लेंगे। तो डिजाइन को मैं दिखा दे रही हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरह से बनेगा ये। अब यहाँ पे थोड़ा सा धागा खींचेंगे। देखिए इसके बीच वाले फंदे में यहाँ पे तीन राउंड धागा निकालेंगे और इनको हम बंद कर देंगे। एक पफ बन गया और दूसरा पफ बनाएंगे। तो ये देखिए जो चैन है ये वाला, इसके फंदे में तीन राउंड धागा निकालेंगे और इसको हम बंद कर लेंगे। ये देखिए दूसरा पफ तैयार हो गया, दो पफ बन गया है। फिर इसके आगे हम बनाएंगे तीन चैन। तीन चैन देखिए बनाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो आगे वाला ये देखिए चैन है उसके फंदे में लाके इसको सिंगल क्रोशिया से बंद करना है। इस तरह से बनेगा। फिर आगे हम तीन चैन बनाएंगे और देखिए इसी के फंदे में, चैन के फंदे में फिर इसको हम बंद कर देंगे इस तरह से। फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन। अब इसके आगे हमें बनाना है पफ। तो देखिए दोनों पफ के बीच में यहाँ पे तीन राउंड धागा निकाल के पफ बना लेंगे। एक पफ बन गया है। अब दूसरा पफ बनाएंगे। तो ये देखिए जो किनारे का चैन है इसके फंदे में बनाना है, तो यहाँ पर भी हमें पफ तैयार कर लेना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बनेगा। और फिर यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे। और देखिए इसके आगे वाला जो चेन है ये वाला, इसमें लाके इसको बंद करना है। फिर यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे और फिर इसी में बंद कर देंगे इस तरह से। फिर यहाँ पे तीन चेन बना के पहला पफ बनाएंगे। तो दोनों पफ के बीच में पफ बनेगा और एक किनारे बनेगा चेन के फंदे में। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीन डिजाइन आपको बना के दिखाया। इसी तरह से तीन डिजाइन हमने बनाया, आगे तीन और बना लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये छः डिजाइन तैयार हो गया है। यहाँ पे हमने तीन चेन बनाया है, ये लास्ट वाला है, मैं दिखा दे रही हूँ। देखिए ये जो चेन है किनारे का, इसी के फंदे में लाके यहाँ पे बंद करना है। और इसके आगे फिर हम तीन चेन बनाएंगे और इसी के फंदे में बंद करेंगे इस तरह से। फिर यहाँ पे तीन चेन बना के जहाँ से हमने स्टार्टिंग किया है, देखिए पफ के ऊपर वाले फंदे में यहाँ पे ला के इसको हम लॉक कर देंगे और बीच में हमें धागा कर लेना है। और यहाँ पे थोड़ा सा धागा खींच के फिर बीच में एक पफ बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से एक पफ तैयार हो गया। और दूसरा पफ हम बनाएंगे, जो किनारे का चेन रहेगा उसके फंदे में दूसरा पफ बनेगा। और पफ की लाइन हमें इसी तरह से बनाना है, एक बीच में रहेगा और एक किनारे रहेगा। और इसके आगे बनाएंगे तीन चेन। और यहाँ पे देखिए बीच में जो यहाँ पे फंदा है इसी में लाके इसको बंद करना है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से। और फिर बनाएंगे तीन चेन। अब यहाँ पे देखिए जो किनारे का चेन है इसमें लाके लॉक कर देना है इस तरह से। फिर यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे और दोनों पफ के बीच में एक पफ बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से बनाएंगे। तीन राउंड यहाँ से धागा हम निकाल लेंगे और इनको बंद कर देंगे इस तरह से। एक पफ बन गया। और ये देखिए जो किनारे का चैन है इसमें हम दूसरा पफ बना लेंगे और यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन। देखिए बीच वाले फंदे में लाके इसको लॉक करना है। फिर यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे और जो किनारे का यहाँ पे देखिए चेन है इसमें लॉक लॉक करना है और इसके आगे बनाएंगे तीन चेन। अब यहाँ पे हम पफ बनाएंगे तो इसी तरह से बनेगा फ्रेंड्स, मैं दिखा दे रही हूँ। यहाँ पे देखिए पफ की लाइन है, इस तरह से बनेगा। और यहाँ पे देखिए पहले हमने एक डिज़ाइन बनाया, उसके बाद यहाँ पे हमने डिज़ाइन को यहाँ पे बढ़ा लिया है और इसमें तीन जाली बनेगा फ्रेंड्स। तो इसी तरह से जाएगा बनता हुआ, तो हम इसको बना ले रहे हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने इसको ये कंप्लीट कर लिया है।
अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा धागा खींचेंगे, पहले पप से ही हमें स्टार्टिंग करना है, तो पप बीच में बनेगा। तो एक पफ हम बना ले रहे हैं और दूसरा पफ हम चैन के फंदे में बनाएंगे। तो डिज़ाइन बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो को देखते रहिए। दूसरा भी पफ हमने बना लिया है, इसके आगे बनाएंगे तीन चैन। अब यहाँ पे हमें जाली तैयार करना है। तो देखिए जो बीच में देखिए यहाँ पे चैन का फंदा बनाया है, इसमें हम इसको लॉक कर देंगे इस तरह से और फिर इसके आगे बनाएंगे तीन चैन। तो यहाँ पे तीन जाली तैयार करना है, तो एक हमने बनाया, ये देखिए दूसरा हम बना रहे हैं। अब इसके आगे बनाएंगे तीन चैन, तो तीसरा ये जाली तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे बनाएंगे पफ। तो तीन राउंड यहाँ से धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे और इन सभी फंदों को बंद कर देंगे, एक पफ बन जाएगा और हम दूसरा और बना लेंगे। तो पफ की लाइन इसी तरह से बनेगा फ्रेंड्स, एक बीच में बनेगा और एक किनारे बनेगा और जाली भी हमें तीन तीन करके लेके जाना है इसको। तो इसमें हमने चार लाइन तैयार किया है। तो फ्रेंड्स ये देखिए चार लाइन हमने इसमें बना लिया है, इसी तरह से इसको हम बना लेंगे और एक लाइन और हम बना लेंगे। तो इसमें टोटल देखिए हमने पांच लाइन तैयार कर लिया और धागा यहाँ पे हमने कट कर दिया है। और इसके आगे अब हम दूसरा धागा लगाएंगे और धागा फ्रेंड्स यहाँ से हमें लगाना है। देखिए दोनों पफ के बीच में यहाँ से धागे को नोट लगाते हुए यहाँ पे हम धागा निकाल ले रहे हैं। लॉक करने के बाद धागे को थोड़ा सा धागा खींचेंगे और फिर पफ बनाएंगे। दोनों पफ के बीच वाले फंदे में यहाँ पे तीन राउंड धागा निकाल के पफ बना लेना है इस तरह से। और फिर देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में बनाएंगे, यहाँ पे दूसरा पफ हम यहाँ पे बनाएंगे। और फ्रेंड्स यहाँ से हम बढ़ाएंगे क्योंकि इसकी गोलाई जो है परफेक्ट हो गई है। अब इसके आगे हमें इसको बढ़ाना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम बनाएंगे तीन चैन। तीन चैन बनाने के बाद देखिए जिसमें हमने पफ बनाया है उसी के फंदे में यहाँ पे अब हम इसको लॉक करेंगे इस तरह से। फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन और देखिए फिर इसी के फंदे में यहाँ पे हमें लॉक करना है इस तरह से। और फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन। अब ये देखिए जो बीच वाली ये जाली है, ये वाली देखिए फ्रेंड्स जो बीच की जाली है इसमें हम बनाएंगे दो पफ। अब यहाँ पे पफ की लाइन इसमें तैयार होगी। एक पफ बन गया, फिर एक पफ और बना लेंगे।
दो पफ बन गया है। फिर इसके आगे हम बनाएंगे तीन चैन। तीन चैन बनाने के बाद यहाँ पे देखिए ये जो चैन है इसी में लाके इसको लॉक करना है इस तरह से। फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन, इसी के फंदे में फिर यहाँ पे इसको बंद कर देंगे और यहाँ पे तीन चैन बना के फ्रेंड्स अब यहाँ पे देखिए जो पफ की लाइन है यहाँ पे हमें पफ ही तैयार करना है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स चैन के फंदे में दूसरा पफ तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से इसको बनाना है बढ़ाते हुए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इस तरह से हमने बीच में बढ़ाया। तो ये देखिए ये पहली वाली लाइन है, तो इसी तरह से पहली वाली लाइन बनेगा। और जिस तरह से हमने पहली वाली लाइन बना के आपको दिखाया है उसी तरह से ये दूसरी वाली लाइन अब हम बनाएंगे। तो इसी तरह से फ्रेंड्स जैसे बढ़ा इसी तरह से इसको भी हम बढ़ाते हुए यहाँ पे हम बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इसको हम बढ़ाते हुए यहाँ तक हमने बना लिया है। अभी हमने ज्वाइंट नहीं किया है, इसको हम दिखाएंगे। तो तीन चैन यहाँ पे हमने बनाया है और इसका देखिए जो फर्स्ट है पफ है इसी के फंदे में लॉक इसको लॉक कर देना है और धागे को बीच में कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए हमने बना लिया इसको। और फिर हम यहाँ बीच में बनाएंगे पफ। अब इसके आगे हम जैसे फर्स्ट वाला लाइन हमने तैयार किया है सेम उसी तरह से तैयार करना है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, बस आपको बनाती हुई जाना है। और यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन। दो पफ हमने तैयार कर लिया है। अब तीन चैन बनाएंगे इसके आगे। तीन चैन बनाने के बाद देखिए ये जो बीच में देखिए चैन का फंदा है इसमें लॉक लॉक करना है। और फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन। तो यहाँ पे इसको बंद कर देंगे चैन के फंदे में और तीन चैन बना के फिर हम पफ बनाएंगे। और यहाँ पे देखिए दो पफ हमने एक ही फंदे में बनाया। पहले बीच में एक बनाएंगे फिर उसके बाद एक किनारे बनाना है। देखिए बीच में बन गया। फिर चैन के फंदे में यहाँ पे बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से लाइन बनेगा। देखिए ये वाली लाइन जैसे फर्स्ट वाली लाइन थी सेम उसी तरह से ये भी लाइन बनता हुआ जाएगा। और यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन, बीच में तीन तीन जाली बनेगा। तीन चैन बना के देखिए चैन के फंदे में यहाँ पे लॉक करना है।
और यहाँ पे बनाएंगे पफ। और देखिए किनारे वाले फंदे में यहाँ पे भी बनाएंगे, दो पफ बनाएंगे, एक बीच में रहेगा और एक किनारे पे। तो इसी तरह से ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन बीच की तैयार होने लगी। यहाँ पे हमने जाली बनाया, फिर यहाँ से देखिए हमने बढ़ा लिया है और फिर यहाँ पे बीच में दो दो जाली बनता हुआ जाएगा, बीच में एक डिजाइन बनेगा। इसी तरह से बनाते हुए छः लाइन आगे हमें तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे छः लाइन Yellow Colour का तैयार कर लिया है। तो इसकी जो गोलाई है परफेक्ट हो गई है। अब यहाँ पे धागा में चेंज कर देना है। धागा मैंने कट कर दिया है, तो मैं इसको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये डिज़ाइन बनेगा। और इसमें स्टार्टिंग में छः डिज़ाइन था, अभी मैंने इसमें बढ़ा लिया है, तो इसमें टोटल बारह डिज़ाइन बन गया है फ्रेंड्स। अब इसके आगे हम दूसरा धागा लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों पफ के बीच में ही स्टार्टिंग करना है। तो नोट लगाते हुए यहाँ से धागे को निकालेंगे। लॉक करने के बाद थोड़ा सा धागा हम खींच के पफ बनाएंगे। तो एक पफ देखिए बन गया है। अब इसके आगे बनाएंगे दूसरा पफ। तो चैन के फंदे में बनाना है, ये जो किनारे का चैन है इसी में बनाना है फ्रेंड्स। ये देखिए यहाँ पे दूसरा भी पफ बन गया। तो अब इसकी गोलाई परफेक्ट हो गई है। तो यहाँ पे हमें बढ़ाना है डिजाइन को। अब यहाँ पे हम डिजाइन को बढ़ाएंगे। तो जैसे हमने बढ़ाना बताया उसी तरह से बनाना है। यहाँ पे तीन चैन बनाएंगे। फिर देखिए चैन के फंदे में यहाँ पे जो फर्स्ट वाला चैन है इसी में लॉक करना है और फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन। फिर इसी के फंदे में यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसको लॉक करेंगे इस तरह से और तीन चैन बनाएंगे। और जो बीच का देखिए जाली है इसमें हमें दो पफ तैयार करना है बीच वाली जाली में। एक पफ बन गया, एक और बनाएंगे। ये देखिए दो पफ बन गया। अब इसके आगे तीन चेन तैयार करेंगे। अब यहाँ पे देखिए जो नेक्स्ट वाला ये चेन का फंदा है इसमें लॉक ही लॉक करना है। फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चेन और इसी के फंदे में फिर हम इसको लॉक कर देंगे इस तरह से। फिर यहाँ पे तीन चेन बना के अब हम पफ बनाएंगे। दोनों पफ के बीच में एक पफ बनाना है।
और इसके आगे देखिए चैन के फंदे में यहाँ पे हम बनाएंगे दूसरा पफ। तो इसी तरह से फ्रेंड्स इसको बढ़ाते हुए इस लाइन को तैयार कर लेना है। तो इस तरह से बनेगा। देखिए यहाँ पे जाली बनेगा तीन तीन यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए तीन तीन जाली बनेगा, बीच में हमने डिजाइन बना लिया है। तो इसी तरह से फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे बढ़ेगा। तो यहाँ पे मैं दिखा दे रही हूँ, पहले देखिए जाली हमने बनाया, फिर उस जाली में यहाँ पे देखिए इस जाली में हमने डिजाइन को बढ़ा लिया है। अब इसके आगे देखिए ये जाली हमने बनाते हुए यहाँ पे इसको हमने बढ़ा लिया है। तो इसी तरह से हम इस लाइन को बना लेंगे और इसी तरह से इसको बनाते हुए बड़ा बना लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है, मैं इसको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए इस तरह से ये लाइन हमने बना लिया है। और इसके आगे अब हम इसको हम बनाते हुए तेरह लाइन में तैयार कर लेंगे। तो मैं दिखा दे रही हूँ, जैसे मैंने देखिए यहाँ पे येलो वाली लाइन हमने छः में तैयार कर लिया है, तो यहाँ पे हम तेरह लाइन तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स इसको हम आगे बना ले रहे हैं, तब दिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने इसको तैयार कर लिया है और नौ लाइन में हमने वाइट किया है और चार लाइन में हमने येलो बनाया है और इसमें टोटल हमने चौबीस लाइन तैयार किया है फ्रेंड्स। अब इसके आगे हम डिजाइन बनाएंगे बॉर्डर वाली। तो यहाँ पे देखिए पफ के फंदे में यहाँ पे बनाएंगे सिंगल क्रोशिया और देखिए इस तरह से फिर हम धागा लपेटेंगे क्रोशिया में तीन राउंड। ये देखिए यहाँ पे तीन राउंड धागा है क्रोशिया में। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो जाली है बीच वाली, उसी की जाली में यहाँ पे बनाना है डिजाइन को। इस तरह से दो फंदा बंद करना है, फिर दो फंदा और दो फंदा और लास्ट में दो फंदा बंद कर देना है। तो इस तरह से इसको बनाना है। फिर यहाँ पे तीन राउंड देखिए क्रोशिया में धागा लपेट लेना है और बीच वाले फंदे से फिर इसको हम बना लेंगे दो दो फंदा बंद करते हुए इस तरह से। फिर यहाँ पे हमें तीन राउंड लपेटना है, फिर दो दो फंदा इस तरह से बंद करना है। तो इसी तरह से काउंट करते हुए इसमें दस डिजाइन तैयार कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से बनेगा, एक ही साइज का तैयार होगा। और डिज़ाइन अच्छा लगे फ्रेंड्स तो लाइक कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा डिज़ाइन कैसा है। तो इसी तरह से इसको हम बना ले रहे हैं।
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको बना लिया है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। तो इसमें हमने दस डिजाइन तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए दोनों पफ के बीच के फंदे में यहाँ पे हम बनाएंगे दो सिंगल क्रोशिया। एक हमने बनाया, एक और बनाएंगे इस तरह से। देखिए दो बन गया। फिर इसके आगे देखिए तीन राउंड ऐसे धागा लपेटेंगे इस तरह से। और ये देखिए बीच वाली जो जाली है ये वाली, इसमें बनाना है डिजाइन को। तो दो दो फंदा बंद करते हुए लास्ट तक इसको बनाएंगे इस तरह से। फिर यहाँ पे तीन राउंड धागा लपेटेंगे, फिर उसी तरह से बनाएंगे। तो इसी तरह से फ्रेंड्स काउंट करते हुए दस डिजाइन तैयार करना है इसमें। तो यहाँ पे देखिए जैसे हमने फर्स्ट वाला डिजाइन बनाया, जैसे इसको हमने बना के यहाँ पे ज्वाइन किया, उसी तरह से ये दूसरा डिजाइन हम बना के यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से बंद कर देंगे। इसी तरह से ये लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये डिज़ाइन हमने बना लिया है, मैं दिखा दे रही हूँ इस तरह से। देखिए ये बॉर्डर का डिज़ाइन बन गया है। अब इसके आगे हम इसका बॉर्डर बनाना बताएंगे। तो देखिए जहाँ हमने दो सिंगल क्रोशिया बनाया वहाँ से स्टार्टिंग करेंगे। यहाँ से नोट लगाते हुए धागे को यहाँ पे निकालना है और इसको बंद करते हुए यहाँ पे हमें चौदह चैन तैयार करना है। इस तरह से चैन बनाते हुए यहाँ पे हम बनाएंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने चौदह चैन यहाँ पे तैयार कर लिया है और इसके आगे अब हम पफ बनाएंगे। तो थोड़ा सा धागा में खींचना होगा इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा धागा में खींच के और फर्स्ट वाला फंदा छोड़ के सेकंड वाले में से धागा निकालेंगे। तो यहाँ से हमें चार राउंड धागा निकालना है और इन फंदों को बंद कर देंगे। तो ये एक पफ ये देखिए बन गया है। बंद करने के बाद एक चेन बनाएंगे ताकि इसका जो ये फंदा रहे टाइट रहे इस तरह से। फिर दूसरा पफ हम बनाएंगे पफ के फंदे में ही। यहाँ पे देखिए इसके फंदे में से चार राउंड धागा निकालेंगे और इसको बंद कर लेंगे। दो बन गया। यहाँ से क्रोशिया निकालेंगे तो दोनों को एक ही में करना है, तो इस तरह से मोड़ देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, और देखिए यहाँ से क्रोशिया को डालेंगे इसके फंदे में और जो दूसरा पफ है उसका फंदा देखिए इसके अंदर से निकाल लेंगे इस तरह से। और इसके आगे बनाएंगे बारह चैन।
तो फ्रेंड्स ये देखिए बारह चैन बना लिया है हमने। और फिर इसी के फंदे में यहाँ पे लॉक करेंगे तो देखिए ये बराबर आ रहा है। और यहाँ पे देखिए दोनों सिंगल क्रोशिया के बीच में इसको हम बंद कर लेंगे इस तरह से। और यहाँ पे देखिए जो डिज़ाइन हमने बनाया है, एक हमें स्किप करना है इसके नेक्स्ट वाले फंदे में। यहाँ पे बनाएंगे सिंगल क्रोशिया इस तरह से, इसके आगे बनाएंगे तीन चैन। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया है इसी के फंदे में फिर हमें सिंगल क्रोशिया से इसको बंद करना है इस तरह से। ये देखिए इस तरह से बॉर्डर का डिजाइन बनेगा। नेक्स्ट वाले फंदे में बनाएंगे सिंगल क्रोशिया और फिर इसके आगे बनाएंगे तीन चैन। और यहाँ पे देखिए इसके अंदर से धागा निकालते हुए सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। और नेक्स्ट वाले फंदे में फिर बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। तो इसी तरह से डिजाइन बनेगा, एक एक फंदे में एक एक डिजाइन को बनाते हुए इसे हम बना ले रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने इसको बना लिया है और लास्ट में भी हमें एक फंदा स्किप कर देना है, ये जो डिज़ाइन था। और फिर ये देखिए दोनों सिंगल क्रोशिया के बीच में यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद हम चौदह चैन बना के फिर डिज़ाइन को तैयार करना है। ये लटकन वाली जो डिज़ाइन हम बना रहे हैं फ्रेंड्स यहाँ पे इसको हम तैयार करेंगे। और यहाँ पे बनाएंगे पफ। तो जैसे हमने फर्स्ट वाला डिज़ाइन बनाया सेम उसी तरह से इसको भी हम बना ले रहे हैं। और दूसरा पफ बनाएंगे। दूसरा पफ बनाने के बाद देखिए फ्रेंड्स इस तरह से इसको मोड़ेंगे, यहाँ से क्रोशिया को डालेंगे और जो दूसरा पफ है इसके फंदे में से निकाल लेना है। और इसके आगे बनाएंगे बारह चैन। लटकन की साइज आप बढ़ा भी सकते हैं फ्रेंड्स और घटा भी सकते हैं, अपने अनुसार रखें जितना बड़ा आप बनाना चाहें। फिर इसी के फंदे में लाके इसको ज्वाइन कर देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये दूसरा लटकन भी बन गया है और इसका बॉर्डर भी बहुत ही इजी है फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी ये बनेगा। तो इसी तरह से देखिए लटकन और ये बॉर्डर हम बनाते हुए आगे इस डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे। तो इसको हम बना ले रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने बॉर्डर को बना के कंप्लीट कर लिया है और ये thalposh हमारा बन गया है और बीच में हमने एक पम-पम लगा दिया है।
तो देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा ये thalposh बना है फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसकी साइज़ भी अगर आप और भी बड़ा बनाना चाहते हैं तो इसकी गोलाई जहाँ से परफेक्ट हो जाए फ्रेंड्स, फिर उसके आगे आपको बढ़ा देना है। तो इसी तरह से आपको बढ़ाते हुए बना लेना है जितना बड़ा बनाना चाहें। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत ही प्यारा सा thalposh है, हमने इसको दो कलर में बनाया है। ये देखिए एक मैंने देखिए पिंक और वाइट में बनाया है और एक येलो वाइट में बनाया है जो बहुत ही खूबसूरत है फ्रेंड्स। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि डिज़ाइन कैसा है। और देखिए बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन आप ज़रूर बना सकते हैं और शादी ब्याह का माहौल चल रहा है, आप किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं तो बना सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है ये देखिए। और फ्रेंड्स आप अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि इतनी अच्छी डिज़ाइन आपके फ्रेंड्स सीख सकें, बना सकें और किसी को गिफ्ट करना चाहे तो गिफ्ट भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स डिज़ाइन पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ। Thank you.